U P में उपचुनाव होने वाले हैं, जिसे लेकर सारे दल आमने सामने आ चुके हैं और चुनाव जीतने की सारी कोशिश में लगे हुए हैं। लेकिन इसी बीच मायावती ने लोकसभा चुनाव में अपना पुराना सिद्धांत तोड़ दिया है, जिसे सुनने के बाद सपा और आजम खान के तो होश उड़ ही चुके हैं, बी जे पी भी हैरान हो गई है। तो क्या है मायावती का नया प्लान, इस रिपोर्ट में आप देखिए।
उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ और रामपुर में तेईस जून को उपचुनाव होने वाला है, जिसे लेकर सारे दल आमने सामने आ चुके हैं। बी जे पी भी चुनाव में जीत पक्की करने के लिए रणनीति बनाने में लग चुकी है, लेकिन इस बीच मायावती ने भी उपचुनाव को लेकर एक बड़ा ऐलान कर दिया है, जिसे सुनने के बाद सारे दल के होश उड़ चुके हैं और सपा भी हैरान नजर आ रही है। लेकिन क्या है मायावती का वो प्लान, हम आपको बताएं। लेकिन उससे पहले आपको बता दें, मायावती ने रामपुर और आजमगढ़ में होने वाले चुनाव को लेकर ऐलान किया है कि वो रामपुर से नहीं बल्कि आजमगढ़ सीट से प्रत्याशी शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली को आगे करेंगे। मायावती जानती है कि रामपुर में उनका संगठन मजबूत नहीं है, इसलिए मायावती रामपुर से कोई प्रत्याशी नहीं उतारेंगी। रामपुर की सीट आजम खान और आजमगढ़ की सीट अखिलेश यादव के लोकसभा से इस्तीफा देने के बाद से खाली पड़ी है। अभी तक मायावती उपचुनाव से हमेशा दूर रही हैं, लेकिन इस बार अखिलेश यादव को सबक सिखाने के लिए मायावती ने अपनी पार्टी के इस पुराने सिद्धांत को बदलने का फैसला किया है। हालांकि रामपुर सीट बसपा कभी नहीं जीत पाई। माना यह जा रहा है कि मायावती आजम खान के प्रत्याशी को समर्थन देने का मन बना रखी हैं, ताकि अखिलेश यादव मजबूर होकर आजम खान के प्रत्याशी को चुनावी मैदान में उतारें। हालांकि आजमगढ़ में भी मायावती मजबूत नहीं है, फिर भी मायावती गुड्डू जमाली के जरिए सपा के गढ़ आजमगढ़ में अखिलेश को शिकस्त देना चाहती हैं। लेकिन इस मुकाबले में कौन जीतता है ये तो देखने वाली बात होगी, लेकिन ये भी देखना काफी दिलचस्प होने वाला है कि सपा के गढ़ में कौन सेंध लगा पाता है या फिर एक बार फिर सपा अपने गढ़ में जीत का परचम लहराती नजर आती है। Bureau report, R nine news.